नमस्कार, आप देख रहे हैं news one 11। मैं हूं आपके साथ कृतिका। अम्फान के बाद एक और तूफान ने दी दस्तक, जिसका नाम है निसर्ग तूफान। बुधवार को महाराष्ट्र के तट से टकराएगा। मुंबई और गुजरात में रेड अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग ने बताया कि यह तूफान गंभीर रूप धारण कर सकता है। इस बीच देर शाम से महाराष्ट्र में भारी बारिश भी शुरू हो गई है। इस तूफान से पालघर और रायगढ़ स्थित केमिकल और परमाणु संयंत्र पर भी खतरा उत्पन्न हो गया है। इसकी सुरक्षा के लिए सावधानियां बरती जा रही हैं। पालघर में देश का सबसे पुराना तारापुर एटॉमिक पावर पॉइंट है। वहीं गुजरात और महाराष्ट्र के तटीय क्षेत्रों से 40,000 लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया गया। महाराष्ट्र में लोगों को तटीय इलाकों में जाने से रोका गया है। मौसम विभाग की जानकारी के अनुसार निसर्ग तूफान गंभीर चक्रवाती तूफान बन गया है। हवा की रफ्तार 100 से 110 किलोमीटर प्रति घंटा रहेगी। पूरी रायगढ़, मुंबई, थाने, पालघर में भारी वर्षा होने की संभावना है। आज दोपहर 1 बजे से 4 बजे के बीच निसर्ग तूफान अलीबाग के दक्षिण में टकराएगा। महाराष्ट्र के ठाणे से निसर्ग तूफान आने से पहले उत्तम गांव में एनडीआरएफ की टीम मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा कि निसर्ग तूफान एक गंभीर चक्रवात में तब्दील हो गया है। सुबह 5:30 बजे यह अलीबाग से 165 और मुंबई से 215 किलोमीटर दूर है। मंत्री ने लोगों से घरों में ही रहने की सलाह दी। उन्होंने कहा कि मछुआरे समुद्र की ओर ना जाएं। वहीं अगले कुछ घंटों में कर्नाटक, गोवा, महाराष्ट्र और गुजरात के तटीय इलाकों में भारी वर्षा की आशंका है। एनडीआरएफ की दोनों राज्यों ने तटीय जिलों में 33 टीमें तैनात की है। वहीं नौसेना के मुंबई स्थित पश्चिम कमान ने भी अपनी सभी टीमों को अलर्ट पर कर दिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महाराष्ट्र, गुजरात के मुख्यमंत्री से बात कर मदद का भरोसा दिया। भारत में मौसम विभाग ने कहा कि अरब सागर के ऊपर बना कम दबाव का क्षेत्र और गहरा हो गया है। चक्रवात निसर्ग के बुधवार को देर शाम तक उत्तर महाराष्ट्र और दक्षिण गुजरात तटों पर पहुंचने का अनुमान है। हालांकि अम्फान के मुकाबले निसर्ग थोड़ा कमजोर है, लेकिन आपदा प्रबंधन दल इसके लिए भी कमर कस चुके हैं। एनडीआरएफ के दल दोनों राज्यों में तटीय इलाकों से लोगों को निकालने का काम कर रही है। वे लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाने और जागरूक करने का भी काम कर रहे हैं। बिहार झारखंड की तमाम खबरों के लिए बने रहें news one 11 के साथ। नमस्कार।
बिहार और झारखंड की तमाम खबरों के लिए हमारे YouTube channel को Subscribe करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।